शिम्ला सस्तियक शेतर के सांसदवा पच्छाद के पुरविधाइक सुरेश कश्यप ने पच्छाद उप्चुनाओं में बीजीपी की जीत का दावा किया है। शिम्ला सस्तियक शेतर के सांसदवा पच्छाद के पुरविधाइक सुरेश कश्यप का दावा है कि पच्छाद उप्चुनाओं में बीजेपी एक बार फिर जीत दर्ज करने वाली है। उन्होंने कहा कि पिछले दो विधान सभा चुनाओं से लगातार बीजेपी इस सीट पर जीत दर्ज करती आ रही है। और यही सिलसिला इस बार भी जारी रहेगा। सुरेश कश्यप ने दावा किया है कि बीजेपी को लोग सभा चुनाओं में इस कशेतर से करीब 16000 मतों की बढ़त मिली थी। मगर इस बार जीत का आंकडा 20,000 के पार रहने वाला है। उन्होंने कहा कि मौजूदा जैराम सरकार ने पच्छाद विधान सभाक शेतर में अनेकों विकासात्मक कारे किये हैं जिसका सिधालाब इन चुनाओं में पार्टी को मिलने वाला है। सुरेश कश्यप ने यह भी कहा कि केंदर सरकार द्वारा आईशमान भारत उजवला योजनाव किसान सम्मान निधी जैसी कई योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसका सिधालाब लोगों को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि चुनाओं पर चार के मद्दे नजर इन सभी योजनाओं के बारे में लोगों को बताया जाएगा। पचाद विधान सबक्षीतर से की है और हैट्रिक जीत का इस पार भारतिय जनता पार्टी यहां से मनाएगी है। पान साल का केंदर सरकार के जो कारे काल रहा उसके बाद अभी जो सो दिन का कारे काल केंदर की सरकार का और पौने दो वर्ष की जो पलबधियां परदे सरकार की। हिमाचल प्रदेश में अदर्नी जैराम ठाकर जुकरिन तित्तों में इस प्रकार से हिमाचल प्रदेश विकास की रहा पर आगे बढ़ा है। प्रदेश सरकार की बहुत सारी योजनाएं जिसमें की हम मुख्य मंत्र गिनी सुधा योजना की बात करें। चाहे हम जन्मंच की बात करें, स्वाबलंबन योजनाओं की बात करें, बुड़ापा पेंशन बढ़ाने की बात करें, या फिर जो लाब हमारे किसान, बागवान, मजदूर, हमारे करमचारी, अधिकारी, हमारे विपारी, ये सारे जो लाब हमारे प्रदेश की जनता को मि इन सारी प्रदेश सरकार की जनक लेट करी योजनाओं को लेकर और केंदर सरकार की उपलबधियां इस प्रकार से हम किसान सम्मान निधि योजना की बात करें, जो आज पूरे देश बरके किसानों को मिल रहा है। किसानों की पैंशन की बात हम करें, आईशमान भारत योजना की हम बात करें, उजला योजना की हम बात करें, और या फिर बहुत सारी जनक लेंड कारी योजना और जिस प्रकार से धारा 370, 35 को समाप्त करना, 3 तलाक का मुद्दा और ये सारी बातों को लेकर जनता के बीच मे हम लोग जाएंगे और इस चुड़ा एक बड़े मार्जिंस हम जीते हैं